Thirty first July की डेडलाइन अगर ITR filing के लिए आपसे मिस हो गई है किसी भी रीज़न से, तो आपको बता रही हूँ इस वीडियो में आईटीआर की नई तारीखें। जी हाँ, थर्टी फर्स्ट जुलाई के बाद भी अभी आप आईटीआर भर सकते हैं, जो डिस्कस कर रहे हैं इस वीडियो में। आप देख रहे हैं CA Guru Ji, मैं हूं CA पूजा। स्क्रीन पे आपको जो कोर्सेज के नाम दिख रहे हैं ये सभी अवेलेबल हैं C A Guru ji classes dot com पर। यहाँ कोर्सेज एंड कॉम्बो कोर्सेज के सेक्शन को विजिट कर ले अपनी नॉलेज को इंप्रूव करने के लिए। और आप अगर अपडेट रहना चाहते हैं तो यहाँ पे tax updates का सेक्शन है, इसमें हम आर्टिकल्स पब्लिश करते हैं जिससे आपकी नॉलेज इंप्रूव होती है और ये फ्री है आपके लिए। सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है, विजिट करें C A Guru ji classes dot com. पहले मैं आपको ले आई हूँ income tax dot G O V dot in पर। यहाँ डाउनलोड सेक्शन में आएंगे ना आप, यहाँ आप देख पा रहे हैं आईटीआर की जो कॉमन ऑफलाइन यूटिलिटी है फर्स्ट अगस्त को अपडेट कर दी गई है, क्योंकि अब फर्स्ट अगस्त से आपके लिए आईटीआर की नई तारीखें हैं और आप पर गवर्नमेंट लेट फीस भी अप्लाई करेगी। तो थर्टी फर्स्ट जुलाई हमारी ITR filing की लास्ट डेट थी, पर अगर आपसे मिस हो गई तो अभी आप सेक्शन वन थर्टी नाइन फोर के अंदर बिलेटेड रिटर्न फाइल कर पाएंगे अगर आपका केस ऑडिट का नहीं था। इसके लिए डेट है थर्टी फर्स्ट दिसंबर। बिलेटेड आईटीआर आप थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फाइल कर पाएंगे। यहाँ पे मैं नॉन ऑडिट केसेस की बात कर रही हूँ। ये इसके लिए डेडलाइन है बिलेटेड आईटीआर के लिए। और अगर आपसे आईटीआर में कोई गलती होगी, आपने फाइल कर दी है थर्टी फर्स्ट जुलाई तक, तो आप रिवाइज रिटर्न भी थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक ही फाइल कर सकते हैं। मतलब आपको चाहे आईटीआर की रिवीजन करनी है या बिलेटेड आईटीआर फाइल करनी है जो अभी आपने फाइल ही नहीं करी, दोनों ही केसेस में हमारे लिए डेट है थर्टी फर्स्ट दिसंबर। इसके बाद आप आईटीआर फाइल कर पाओगे आईटीआर यू के थ्रू, बट फिर आप उसमें रिफंड क्लेम नहीं कर सकते हैं। अगर आपका TDS कटा है तो मेक श्योर करें अब इस डेडलाइन को मिस ना करें। और अगर मैं ऑडिट केसेस की बात करूं, जिन पर्सन्स पर ऑडिट एप्लीकेबल है उनके लिए आईटीआर की लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर। तो ये नई डेट्स अब आपको कंसीडर करनी है। मूविंग ऑन टू कि अब आप अगर बिलेटेड आईटीआर भरते हैं तो इसके क्या आपको लॉस होने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, केयरफुली सुनिए। आपको पता है हमारे पास दो रिजीम है, न्यू एंड ओल्ड। सभी अपना अभी तक Tax इन दोनों रिजीम में कंपेयर करते थे और फिर अपनी आईटीआर भरते थे जो रिजीम उनके लिए बेटर होता था उसमें। पर अब इस बिलेटेड आईटीआर के साथ आप इस रिजीम को ऑप्ट नहीं कर पाएंगे। न्यू रिजीम आपका डिफ़ॉल्ट रिजीम है, आईटीआर की यूटिलिटी भी इसके हिसाब से अपडेट हो गई है, ये आपका डिफ़ॉल्ट रिजीम है। तो आपको अब न्यू रिजीम ही सिलेक्ट करना पड़ेगा, वेदर इसमें आपका Tax बन रहा है या ओल्ड रिजीम में सेव हो रहा था। आपके पास अब कोई ऑप्शन नहीं है ओल्ड रिजीम को सिलेक्ट करने की। नंबर टू, अब आप पर लेट फीस एप्लीकेबल हो जाएगी। ये आईटीआर की यूटिलिटी में अपडेट भी हो गई होगी। आईटीआर की यूटिलिटी अपने आप लेट फी निकालती है, आपको खुद कैलकुलेशन नहीं करनी होती, ऑटोमेटिक कैलकुलेशन हो जाती है। ये लगती है अंडर सेक्शन 234 एफ। ये है अगर आपकी इनकम टैक्सेबल लिमिट से कम है, 2.5 लाख से कम है, अप टू 2.5 लाख है, तो आप पर कोई भी लेट फीस अभी भी नहीं लगेगी। अगर 5 लाख तक है, 2.5 लाख से 5 लाख तक है, तो 1000 की लेट फीस लगेगी। एंड अबव 5 लाख है तो आप पर फाइव थाउजेंड की लेट फीस अप्लाई हो जाएगी। ये थे दो नुकसान। तीसरा लॉस है आपको, अगर आपके लॉस हैं और आप उसको कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हैं फ्यूचर के लिए, कि फ्यूचर में जब भी कोई इनकम होगी तो उससे आप सेट ऑफ कर लें, तो अब बिलेटेड आईटीआर के साथ आप कैरी फॉरवर्ड भी नहीं कर सकते लॉसेस को। नंबर फोर, आईटीआर लेट भरोगे ऑफ कोर्स रिफंड भी डिले होगा, प्रोसेसिंग भी डिले हो जाएगी। तो अब ये नुकसान आपको भुगतने पड़ेंगे ITR filing करते हुए। बड़ा इंपॉर्टेंट चेंज तो ये वाला है कि नया रिजीम ही आप ऑप्ट कर पाएंगे। ITR filing के लिए अब आपको income tax dot G O V dot in पर आना है। मैंने आपको बता दिया, अब आप बिलेटेड आईटीआर फाइल कर पाओगे। और आईटीआर आपने खुद फाइल करना सीखना है तो हमारे चैनल पेज पर आएँ। वीडियो सेक्शन में आपको बहुत सारी Income Tax से रिलेटेड वीडियोस मिलेंगी। कुछ तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दे दिया है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है और आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसे शेयर कर सकते हैं ताकि आप कोई भी important video income tax, GST या अदर पे क्लिक कर लें, ये बिल्कुल फ्री है।
Guruji classes dot com पे यहाँ पे हमारे कोर्सेज़ के लिए जाइए, कोर्सेज सेक्शन में यहाँ आपको कोर्स दिख रहे हैं trademark registration, income tax ITR and TDS, GST course, automation of balance sheet, TDS and TCS का course, accounting with Tally Prime, company registration and then आपको लगेगा कि कुछ कोर्सेज के नाम यहाँ रिपीट हो रहे हैं। एक्चुअली जो थंबनेल येलो कलर में है वो लिमिटेड वैलिडिटी के कोर्सेज हैं और जो ब्लैक कलर के ये थंबनेल हैं ये लाइफ टाइम वैलिडिटी के कोर्सेज हैं। कोर्सेज में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ वैलिडिटी में डिफरेंस है। जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं उस पर क्लिक करें। जैसे आपको ये कोर्स बाय करना है, यहाँ आने के बाद सबसे पहला काम करें कि यहाँ पे अबाउट द कोर्स दिया है, शो मोर करें और इस कोर्स के बारे में आराम से पढ़ें। दस पंद्रह मिनट आराम से यहाँ स्पेंड करें और जब आपको लगे कि ये कोर्स आपकी नीड को सेटिस्फाई कर रहा है तो बस ऐड टू कार्ट कर दें। ऐड टू कार्ट करते ही आपसे कुछ बेसिक इन्फो आपकी पूछी जाएंगी और आपका यहीं से यूज़र नेम एंड पासवर्ड भी क्रिएट हो जाएगा, जिसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन करके ही कोर्स को देख पाएंगे। तो बहुत ही ईजी है हमारे कोर्सेज में एनरोल करना और यहाँ पे कॉम्बो कोर्सेज का भी सेक्शन है। तो अगर आपको लगे कि मुझे तो gst भी सीखना है, Income Tax भी सीखना है, आईटीआर भी सीखना है, तो आपके लिए हमारे कॉम्बो कोर्सेज अवेलेबल है। तो CA Guru ji classes dot com पर आए और हमारे कोर्सेज का बेनिफिट लें। किसी भी तरह की क्वेरी के लिए कॉन्टैक्ट का टैब है, आप टीम के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.